हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं हूं सलमा, आपके कुकिंग फ्रेंड। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं kaleji phepsa bhuna यानी मसाला रोस्ट। ये बहुत टेस्टी बनता है, तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने बकरे की कलेजी, फेफसा, नली, तिली और गुर्दे को छोटे छोटे पीसेस में काट के इसे पाँच छः बार पानी से अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। फिर इसे हम छलनी में डालकर पंद्रह बीस मिनट के लिए पानी पूरा निकलने तक छोड़ देंगे। इन सभी चीज़ों का वज़न है करीब सात सौ ग्राम। चलिए अब रेसिपी देखते हैं। सबसे पहले एक कढ़ाई या भगोने में सारे पीसेस को डाल दें और इसमें शामिल करेंगे डेढ़ सौ ग्राम करीब मोटा मोटा कटी हुई प्याज और दो टमाटर करीब सत्तर ग्राम, डेढ़ टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और दो तीन चाय के चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, तीन चम्मच धनिया पाउडर और डेढ़ चम्मच गरम मसाला पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और एक पाव कप पुराना दही, पुराना दही जिसमें थोड़ी सी खटास होनी चाहिए, डालकर उसके पीछे से दो सौ एम एल के करीब पानी डालकर सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब कभी कुकिंग में दही यूज़ करें, खट्टा दही लीजिएगा, उसी से स्वाद आता है। अब फ्लेम चालू कर लें। मीडियम फ्लेम पर पंद्रह बीस मिनट के लिए कलेजी फेफसे को गलने तक पकने देंगे। बीच में एक आध बार इस तरह से मिक्स करके दोबारा से ढक्कन लगाकर पका लीजिएगा। इसी चीज़ को आप कुकर में भी तीन विजिल आने तक कुकर लगाकर पका सकते हैं। कलेजी फेफसा गल चुका है, इसे अब हम साइड में रख लेंगे और जिस कढ़ाई में भी आपको भुनाई करनी हो उसे स्टोव पे चढ़ा लें। अब इसमें दो से तीन टेबलस्पून तेल डालकर गरम होने देंगे। फिर इसमें जो कलेजी फेफसा हमने गलाकर रख लिया था ना, उसमें से सिर्फ पीसेस पीसेस को निकालकर कढ़ाई में शामिल करेंगे। जितना हो सके उतना चम्मच से सिर्फ पीसेस निकालकर कढ़ाई में भुनाई के लिए शामिल कर देंगे। जो बची हुई ग्रेवी है इसे साइड में रख लेंगे, इसे हम लास्ट में यूज़ करेंगे। अब क्या करना है, पाँच सात मिनट के लिए चम्मच चलाते हुए इसकी अच्छे से भुनाई करेंगे। ये थोड़ा सा लाल हो जाए तब इसमें शामिल करेंगे थोड़ी सी करी पत्ती और हरी मिर्च।
पीसेस की भुनाई अच्छे से हो चुकी है। अब इसमें शामिल कर देंगे ग्रेवी जो हमने बचा कर रखा था। कढ़ाई में बहुत सारा मसाला लगा हुआ था, इसमें भी आधा कप पानी डालकर मैंने अच्छे से साफ करके ले लिया है। इस मसाले को भी मिक्स करते हुए और पाँच सात मिनट के लिए ऑयल के सेपरेट होने तक पकने देंगे। रेसिपी ऑलमोस्ट डन है। आखिर में थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी ऊपर से छिड़क देंगे। इस मसालेदार कलेजी फेफसा भुना को और स्पेशल बनाने के लिए और एक छोटा सा स्टेप बाकी है। इसे डाइनिंग टेबल पर जस्ट सर्व करने से पहले इसमें बटर और हरे मसाले का स्पेशल तड़का लगाएंगे। इसके लिए दो टेबलस्पून बटर को गरम कर लें। फिर इसमें शामिल कर देंगे थोड़ी सी करी पत्ती, हरा धनिया और हरी मिर्च। दस पंद्रह सेकंड के लिए कड़ी पत्ती को थोड़ा सा क्रिस्प होने देंगे। फिर फ्लेम बंद करके इस हरे मसाले वाले बटर तड़के को कलेजी फेफसा भुना मसाले पर फैला देंगे। ये स्पेशल तड़का हमारे रेसिपी का मज़ा दुगना कर देगा। दोस्तों, रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Stay connected. Thank you.